घीता धुआ छाडार जखन धुआ छाडार मुखे आपे तो अगुंटा बंदो करे देवेन। ठीकाचे आगुंटा बंदो करे दिये एक टू ओयट करून। नालो ओते सुजी धेले दिले पूड़े जाबे। एक मिनिट हुल्ट करे एक मिनिट उपेका करे ओई शुजी ता दबबा कीचु ओते कीचु राखुन सुजी धालबेनान नाला भेन। इभवे नाडिये नाडिये शुजी अके मुच ज़बाजा । भाजा मुच मुच ज़बेने लिएं। पाइसी दिखा ना होए मुंहाँ था खिचानो एक रखम कालर सुजी ना होए जाए एक पालर भी जेगा इस ज्यादा डारक नहीं होना चाहिए चाहिए इत्थे के बिसीना डीफ होए जाए तो एक रखेदीन आपना रोए गळलो नार्कोल डास रीफाइन तेल जेटा अपन वहीता ere ठीके 200 ग्रम दिये मुपळाओ अपथी नहीं 200 ग्रम दिये मश्चेश खेबा मचूर्यटों ने जवचे अपनी 301 घुचर दे ने थे मारे धो भीट स्धिंट भालो हीट होए जाबी रिफाइन तेल्टा उते हो रूसुनेर गण्द आजबे तार परे आगुन बंदो करून और नार्कोलडास्टा ढेले दिये भालो करे नाडते थाक बेन एगलो नाडते हाबे किन्तु मच-मचे भाजा मतो हे जाबे आपने थाये तेल्टा गिलो नार्कोलडास्टे गैलो अलादा रहे दिये तो के प्रेदे नारकोल दाश्टा उन्हार्गदे धन्हारइ। में अपने草च्छ होने चिलेट कोई खे दानिदेखें, हीट पेर आरप होए है जाक्ष्छे मैंनि अपनी हाते राखते पर वरोत भूआ हुचिलेटा तो कोन आपनी की करवें, पर्य प्रुआ, कोनो का टिर रापहने एक टुू ठांड भूआ भेर आ धर गा. काचेर पात्त्रे डबबाई धाल भेन धेले 55 ml 3x राम धेले दिये मुख बंदो कोरे इभब नाडिये भालो कोरे भीजिये ने बेन उटा के रेखे दिन उते ही थाग भेन एखाने पोजन तो अपना सब कॉम्प्लीट होएगा जारकुनो संद्यो सब कीचु कॉम्प्लीट ब ज्यादा से ज्यादा पांस दिन ठीक है ये सब समन बनने के बाद आप इसको एक मैना तक पकड़ पकड़ के बनाएए मेरे तरफ से कोई आपती नहीं है जिस दिन काम एंड हुआ उस दिन से तीन दिन या पांस दिन उससे ज्यादा नहीं लेकिन तीन दिन से पहले मिलाना और पांच दिन के बाद जाना नहीं पांच दिन के सर में जाके पहले खल का दो एक खल ले लिया कौन सा बड़ावला सरसो का खल को एक बड़ावला पतिला में डालिया सरसो का खल ले लिया उसको दो बर हाथ से घीसा अच्छा से पूरा टोटल दो से तीन बर घीस दिया, उसमें नारियल का खल डाल दिया, बड़ावला में, सरसो का खल डाल दिया, उसको आच्छा से दो तीन बर घीस लिया पूरा को, फिर उसमें नारियल का डाल दिया खल, जो रेडी हुआ है, उसको डाल के अच्छा से घीस दिया, मतलब अच्छा से, मतलब दबा के नहीं घिसना है अच्छा से हलका हाथ में पूरा आरपा सब जगा मिल गया घिसना नहीं है दबा दबा के आप जो पाट बना रहे हैं ऐसे घिसना नहीं है उसको मैं ऐसे दिखा रहा हूँ देखिए ऐसे ऐसे लिया और ऐसे ऐसे धीरे धीरे उसको पूरा को जल्दी जल्दी कर सकते है लेकिन पूरा को मिलाने का तरीका है यह मिलाना है ऐसे मिला लीजे ठीक है यह हो गया पूरा मिल गया पूरा मिक्स हो गया उसके बाद आप ले ल प्रवाइब दाल के उसको मिला दीजिए यह हो गया मक्काई का उसके बाद आपका बच गया सूजी और आपके बच बच गया नारियल डास्ट आपके पास बच गया चूड़ा पहले सूजी को डालिए फिर खिसे इसमें दिख रहा है सुजी दिख रहा है आपको यह सफिद स पर जो है सुजी है इसमें ठीक है और नारियल डास्ट भी है तो सुजी को देखें आप पूरा में पूरा में मिलाने का मकसद है मिलाना है पूरा में एक एक के बाद एक और इसे मिलाना है मिलाने के बाद इसको आपने टोटल बन गया इसको आप बंद करके रखिए अच्छा से और धूप में मत दे दी जिएगा और इसमें घी खांकड़ी रहे गया यह घी खांकडी को आपने लास्ट में करना क्या है उसको थोड़ा सा एक जगा में चोटा जगा है एक ऐसे मुठी दो मुठी वो टोटल मसाला को लेना है लेके उसमें रखिया और घी खांकडी देके अच्छा से पालिस कीजिए उसको लास्ट में पालिस करके उसमें देके पूरा लड्डू बंद कर दीजिए और ठंडा मतलब रूम टेंपररचर में रख दीजिए कम से कम 15 दिन ज्यादा से जितना लंबा होगा एक लड्डू एक मचली कोई रोक नहीं सकता और लड्डू बनने का तरीका फिर तीसरा पाड बनना पड़ेगा समझ में आ रहा क्या क ठीक है मैं इसका तीसरा पाड बता रहा हूँ ओके बांगलाई की कि छेड़ेगा लो एक फोन आसले बिरोक तो लेगा जा पूंच इस खाना फोन एसलेगा जा काके जो अब वीडियो कोरते दीख चेला तो बोलची अपना देर बांगलाई जेटको पॉन्त बॉला होलो चे चीडेपोन्तो माखानो खोए गाछे ये जेटा माखो मेर गाध रोए गीए छिलो माखो मेर गाध टा आपनी ओई माल्टा थेके टोटल माखानो जे कोर-बांगलाई बोल आम ताँ मोनएन लियार सोरसेर जे माल्ठा भानाका भातर अगारक बॉलयादादी है km पलिष समस्वां तीन चार वर पालिस करवेन हाल का हाते फुरो पार में पहुषे नउइ फुरो पेसर दिये नौइ तार पर अपना अपना भुट्टा छातू बा माकाई ज़े बंड़ा नो आचे पाट्टा के अपनी निया तॅसमा च्रहिं प्समा भाखल भाहा तरीं पर चैंजयर समयर सका हूरा कहलने,े थो सतो अम्लों के खालें और ईपनी दोरी तॉजे विसलुक है खीकवागडी देवें पूरो टाइ, नार्कोल डास दिये भालो करे पालीस करभेन, तार परे आपनी करभेन बाकिरो एगालो चीड़े, घीखाकडी या चीड़े, चीड़े टाके, अई जे भीजी एरेगे चीड़ें मोधेर, अई टाके दीए हालका हते, हालका हते माली पाल पूरो मुट्टागे चेंज कोरे दिलो फोन परेकोले तो एही होए गालो अपनार चीड़े पोजनतों माखानोर बाखी तो एह गालो कि घी खाकडी घी खाकडी टा नेवेन आडाइसो ग्रामेर मोतो ओई टोटाल माल टाते के नेवेन एक्ट पात्रे निए घी खाकडी टा भालो कोरे माखा भैन भालो कोरे हद्धी घौस ठीका जवेन ग闿ंठीं टोटाल मॉसलाटा theor होएगा होएगा चे होल लाट्डू ओई टातैगे निए भालो कोरे घुज भालो कोरे घdan घौसे निए आप्नी घ्खोषे निए और हाल्का हाते हाल्का हाते हाल्का हाते à अगर कुछ छूट गया तो मेरा धियन में नहीं आ रहा था अगर कोई सवाल रहेगा दिल में तो सवाल कर सकते हैं लेकिन इसको हर मचली खाएगा कोई रोप नहीं सकता अगर कोई मचली इसको तेहीं छोड़े जाता है लेकिन इसको सेपकतला पकड़िया है यूजना तो आपको जिसको सेपकतला पकड़ियां फ़ल के लिए बोला ynस दाम केला और आपका क्या बलते हैं कठाल उसका जो रस बनने का जो वीडियो दे रहाँ अगर जिसके पास रस बन गया है वो उसका maturity करना है ये खल में ही ओही चीज को मिलाना है अगर जिसके पास जिसको वो चीज बनना है तो वो पक्का रिपोट करेंगे मुझे पका बोलेंगे तो मैं फिर उसको साजसन दूँगा, कैसे उसको बनाना है, ये वीडियो में बोलूँगा नहीं, क्योंकि उसको दिखाना पड़ेगा, उसका पॉसेज भी दिखाना पड़ेगा, वो कैसे बनता है, ठीक है, वो इतना आसान नहीं, वो एक गोटा साबुद वीडियो बन जाए टीन हो जाएगा अपनारा कोईटनों बस पांज भांज भाशन दोख भार्टन राहे पर एक प्रिखने का तरीका है इस वीडियो में जब तीसरा पार्ट हो रहा है बता देता हूँ इसको फेकने का तरीका है आपने जीतना लिया पकड़ लिजिए यह अपने इतना लिया तो उसका कैसे बता हूँ तो दिखाने के अभी टाइम नहीं है जुम्मा पढ़ने जाना है तो इसको इसको आप बनाना ये इसमें आधा किलो है, ये तना ही ले लिया आपने तो इसमें कम से काम आपका ये हाथ जो धिखा रहा है जो आइसे भछ के गरम चावल देना पड़ेगा चावल को एक साइट में देखे इसको थोड़ा देखे चावल को देखे ठीका है और भात पुलाव को एक साइट में रखिए और उसमें थोड़ा दीजिए हलका हलका चकोट यह पूरा नहीं चकोट नहीं थोड़ा रखना है रखके उसको फिर से मिला लीजिए ठीक है और इसमें मैता मैता आप दीजिए जरुत के मताबिक अगर आधा किलो है तो दो से तीन चम्मच जो टेबिल इस्पून है दो चम्मच दीजिएगा देखे उसको खल का लड़ू थोड़ा देखे इसको अच्छा से ऐसे ऐसे करके मिलाईए मिलागे फिर उसको धीरे-धीरे ऐसे मिला लीजिए पालिस नहीं होता है यह लड़ू ठीक है जहां कतला है वहां नारिय पान मीट भी ना onset ऄगए गाता है घीरे-धी ऐसे यह मिल जाइगा sit माका लड्डू बोलता है बनेगा जारा नोधी ते फैलेन ओई भाववे भावब भाना भेन माखा लाववे पोल लाम सब कीचे एरम कोई दीलैं दिये पाउरुटी टोप के भालो कोरे नारम कोरे एकटु ओ हाड़ीया दे बेन पाउरुटो पे चैट चैट भावावास भेन नारम लदलो दे अधिरे द्यूले घर्चनिताए यह मचली को बूला के खात खिलाता है यह जितना धीरे धीरे धूलेगा और मचली दूर में है तो धीरे धीरे आके उसको लेके जाएगा एक गंटा डेड़ गंटा दो गंटा मैं धाय घंटा तक यह लड़ू को गिरा के रखता हूँ उठाता नहीं मचली लेता है तब ही मैं उठाता हूँ मैं हाइस्ट धाय घंटा तक यह लड़ू को गिरा के रखता ये खोद चराई है और खोद लड्डू है अगर किसी को वाक्त है सुबे से गिराना है तो थोड़ा मैता मिला के पानी में डाल दीजिए थोड़ा नाडियल सड़ा हुआ डाल दीजिए और डाल के इसको लड़ू को डालते रहिए ये लड़ू टूटता रहेगा चाराई बनता रहेगा मचली घूशता रहेगा आपका खाता रहेगा आप बेंगोली में समझ में नहीं है तो हिंदी एई टोप, एई लाड़ू, एई सोब, ठीका चे, किन्तु पासपुगरे जोदी फैलेन, एके एक्सोगरमेर मोतो, यहाडिया, पोलाव, बाकोड, साधा बाकोड, लाल बाकोड, नार्कोल पोचा दिये भालो कोरे माखा बेन, खानीकरा माठी दिये पालिस कोरेन, खानीकरा दूलाडू बाल नामी है देबैन, ओ फाठोक तार परे जोदी पासपुगरे जोदी खाला रिच्चा होई, एके ड्राई कोरे फेलोन, कोना असुभी देने, एके सब्चे बेशी भालो माच काई काई कातला माचो, नोरोम सब्ट कोरे जोदी फैला जाए, जामनाई पाउर ठीकाचे, तो अब अबस्टो डाईरेक्ट ड्राई जोदी पासपुगरे खालें, बड़ो मास चला छोडो मास तूलते खुब कोस्टो हाई, और एते कोनो माच बात जाबेना, कोनो संदो नहीं, जोदी बानान अपनी अबस्टो ही देख बेन, पोस्टो कोर बेन, आडियो कोरे पाठा बेन, यूटूबे लिग बेन, फोन कोरार चेस्टाटा कॉम कोर बेन, कारणा में खुब भास तो, खुब बीजी, अपना देर एतो साथ एकोन दीते पार बोना, जोखन जोट होन ना पेंसन चोले आसी, मैं जब तक पेंसन नहीं आजाओं, आप लोगो इतना स साथ देना है, आप लोगो का साथ देना है, तो मोरल मद डाउन कीजिएगा, हमेशा, मेरा ये लड़ू कम से कम दस साल तक रख सकते है, और जितना पूरा नहोगा, एक लड़ू, एक मचली, कोई रोक नहीं सकता इस लड़ू को, ठीक है, अगर सही ढंग से सही बन गया, त मुझा सही गया, तो ये लड़ू कभी आपको घर खाली हाथ मालिक के मर्जी से नहीं रहमत से नहीं आने देगा, ये मेरा वादरा है, मैंने कभी इसको लेके जाके खाली हाथ प्रूरू करते हैं।